दोस्तों, जैसा कि आप सभी जानते हैं, Pi Network में जो केवाईसी है वो काफ़ी समय से चल रही है, लेकिन केवाईसी होने के बाद भी आपने देखा होगा कि आपने कॉइन माइन किया था, उस कॉइन को आप फिर भी सेंड नहीं कर पा रहे थे, तो उसी को लेकर के ये अपडेट है। और यहाँ पे लगभग 400 मिलियन कॉइन यहाँ पे अनलॉक कर दिया गया है, यानी जो पाई कॉइन है वो यहाँ पे अनलॉक कर दिया गया है। इसी के ऊपर हम चर्चा करेंगे। और आप सभी का अगर कोई क्वेश्चन है Pi Network के रिगार्डिंग तो आप हमें comment बॉक्स के थ्रू बताइए। साथ ही साथ चैनल पे नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए न्यू और लेटेस्ट अपडेट के लिए। तो यहाँ पे जैसा कि आप देख सकते हैं, Pi Network unlock more Pi coin from total mining reward, यानी जो यहाँ पे टोटल माइनिंग की गई है उसका लगभग लगभग 25% कॉइन यहाँ पे अनलॉक किया गया है। जैसे आपने अगर 100 कॉइन यहाँ पे देखे होंगे कि टोटल 100 कॉइन की माइनिंग हुई है तो लगभग 25 कॉइन यहाँ पे अनलॉक कर दिए गए हैं। तो इसी को लेकर के यहाँ पे आप देख सकते हैं, recent metrics indicate for that mobile mining blockchain protocol has unlock up to 25% of the total mining reward, यानी जो यहाँ पे माइनिंग रिवार्ड रखा गया है और जो लोगों ने अभी तक माइन किया है उसका लगभग लगभग 25% यहाँ पे अनलॉक कर दिया गया है। तो यहाँ पे जैसा कि आप देख सकते हैं, ये जो यहाँ पे आप सभी का माइनिंग आपने की होगी, तो अब अगर आप वॉलेट में जाते हैं तो आप चेक कर पाएंगे कि आपका कॉइन यहाँ पे अनलॉक हो चुका होगा कुछ लोगों का। जैसे मान के चलिए अगर आपने फरवरी में यहाँ पे केवाईसी की, फरवरी 2022 में आपकी कंप्लीट हो गई थी, अब फरवरी 2023 चल रहा है। आपने देखा होगा कुछ लोगों का यहाँ पे एक साल के लिए, कुछ लोगों का छह महीने के लिए यहाँ पे कॉइन था, वही कॉइन यहाँ पे अनलॉक कर दिया गया है। और अब वो लोग अगर अपना वॉलेट चेक करने जाएंगे, यानी इमिग्रेशन के दौरान जो उनका कॉइन था वो यहाँ पे अब उनके मेन नेट वॉलेट में लगभग पहुंच चुका होगा। काफी सारे लोग अभी भी यहाँ पे सेंड कर पा रहे हैं, लेकिन उन लोगों का जो केवाईसी था वो काफी पहले हो चुका था और जो लोगों का यहाँ पे बाद में केवाईसी हुआ था उनका यहाँ पे सेंड नहीं हो रहा था। और बहुत सारे लोगों के यहाँ पे क्वेश्चन भी आ रहा था मिग्रेशन को लेकर के, तो यहीं पे आप देख सकते हैं Pi Network latest activity show that the blockchain protocol unlock up to 25% is total mining, यानी जो अभी तक टोटल माइनिंग की गई है उसका यहाँ पे कॉइन अनलॉक किया गया है। Related for protocol send mainnet action the public according to the pioneer about for millions Pi was dedicated for total locked reward for 4 days, यानी आप देखेंगे ये जो यहाँ पे अनलॉक किया गया है लगभग लगभग 4 दिन में अनलॉक किया गया है, यानी 6 तारीख से लेकर के और 9-10 तारीख तक ये अनलॉक चला है, प्रोसेस जो भी यहाँ पे चला है, यानी जो 25% यहाँ पे अनलॉक किया गया है कॉइन। जैसा कि आप इस इमेज में देख पाएंगे पूरा यहाँ पे इंडिकेट किया गया है कि किस तरीके से यहाँ पे ये कॉइन अनलॉक किया गया है, उसी को लेकर के इस इमेज में जवाब दिया गया है। और आप यहाँ पे देख सकते हैं इस इमेज में बताया गया है कि जो टोटल यहाँ पे माइनिंग हुई थी वो यहाँ पे हुई थी इतने कॉइन की, ठीक है, टोटल माइनिंग रिवार्ड इतना था, लेकिन करंटली जो लॉक रिवार्ड था वो यहाँ पे इतना था, इतना रह चुका है करंटली लॉक रिवार्ड। ये 9 फरवरी का यहाँ पे लेटेस्ट अपडेट है, ये आप देख सकते हैं टोटल माइनिंग रिवार्ड इतना है और ये करंटली लॉक रिवार्ड अब इतना रह गया है, यानी यहाँ पे लगभग 400 मिलियन coin unlock कर दिया गया है। और ये अगर आप चेक करने जाएंगे, अगर आपकी भी केवाईसी यहाँ पे पहले हुई थी तो आप भी देखेंगे कि यहाँ पे आपका जो यहाँ पे लॉक कॉइन था वो यहाँ पे अनलॉक हो चुका होगा और अब आप उस कॉइन को यहाँ पे सेंड कर पाएंगे। अब सेंड किसको कर पाएंगे, मान के चलिए आप उन्हीं लोगों को सेंड कर सकते हैं जिन लोगों ने अपना यहाँ पे केवाईसी कंप्लीट कर लिया है या उन्होंने अपना वॉलेट क्रिएट कर लिया है पाई कॉइन का, तो उनका जो एड्रेस है उसी एड्रेस पे आप सेंड कर पाएंगे, क्योंकि अदर ब्लॉकचेन पे ये कॉइन लिस्ट नहीं है या आप ट्रस्ट वॉलेट में आप इसे ऐड नहीं कर सकते, मेटामास्क में आप इसे ऐड नहीं कर सकते, तो यहां से आप किसी को भी सेंड नहीं कर पाएंगे। ओनली ओनली जो आपका Pi Network का वॉलेट है उसी में आप किसी को भी सेंड कर सकते हैं। बहुत सारे लोग हमने देखे हैं जो यहाँ पे सेलिंग का प्रोसेस चल रहा है, बहुत सारे लोग यहाँ पे सेल कर रहे हैं कॉइन, तो वो जो कॉइन रिसीव कर रहे हैं, ले रहे हैं, यानी रिसीव कर रहे हैं, तो वो अपने Pi Network का केवाईसी करने के बाद ही यहाँ पे रिसीव कर रहे हैं, ऐसे ही उनके वॉलेट में यहाँ पे कॉइन नहीं जा रहा है। तो ये यहाँ पे जो अभी तक का अपडेट है वो यही चल रहा है कि यहाँ पे coin unlock हो चुका है। यहाँ पे जैसा कि आप देख सकते हैं 400 million Pi unlock and available for pioneer reach 25% of the total mining reward more unlock token indicate indicated for Pi transaction reward for pioneer in the industry. तो यहाँ पे यही बताया गया है कि लगभग लगभग 25% टोटल माइनिंग का यहाँ पे अनलॉक कर दिया गया है। कोर का देखा होगा जो यहाँ पे टोटल माइनिंग रिवार्ड था यानी एयर ड्रॉप था 25% था, लगभग 500 मिलियन 550 मिलियन के समथिंग, तो उसका 25% उन्होंने अनलॉक किया है। तो इसी तरीके से इन्होंने भी यहाँ पे 25% अनलॉक किया है, लेकिन ये उन लोगों को रिसीव हुआ है जिन लोगों का पहले केवाईसी हो गया था। और अब हम बात करने वाले हैं केवाईसी को लेकर के, जिन लोगों का केवाईसी नहीं आ रहा है उन लोगों के रिगार्डिंग हमने काफी सारा प्रोसेस पहले भी इसी तरीके का सेम सेम बताया था। और यहाँ पे आप देख सकते हैं बताया गया है please open the KYC app every day, यानी रोज आपको अपना एप्लीकेशन ओपन करना है और केवाईसी का जो यहाँ पे प्रोसेस होता है उसको एक बार क्लिक करना है। Try applying for KYC once every day, यानी एक बार ट्राई जरूर कीजिए। If face any bugs please for patience, यानी अगर आपको यहाँ पे कोई भी बग्स देखने को मिल रहा है तो वेट कीजिए, सभी का केवाईसी यहाँ पे आ रहा है धीरे धीरे। यहाँ पे जैसा कि आप देख सकते हैं इनकी तरफ से जो चैट सेक्शन होता है Pi Network का, उसी में यहाँ पे अपडेट दिया गया था, उसी का यहाँ पे हम आपको बता रहे हैं। ये जो यहाँ पे सिंबल्स वगैरह होते हैं ये हम बताना चाहेंगे जो पाई कोर टीम होती है उन्हीं के द्वारा ये अपडेट दिए जाते हैं। तो जैसा कि यहाँ पे लिखा है there is no daily limit for KYC slot, यानी कोई भी अब यहाँ पे केवाईसी का स्लॉट है उसका यहाँ पे लिमिट नहीं रखा गया है, अनलिमिटेड यहाँ पे केवाईसी स्लॉट सेंड किए जा रहे हैं। For the majority for the Pi Network right now who are able to apply for KYC applying for any time, आप किसी भी समय यहाँ पे केवाईसी कर सकते हैं अप्लाई, यानी जिन लोगों को केवाईसी रिसीव हो रहे हैं। The KYC solution for scales, यानी जो यहाँ पे केवाईसी सॉल्यूशन है उसको बड़े स्तर पर यहाँ पे समाधान किया जा रहा है। There are pioneer who cannot for apply due to different corner for for the name appeal for minor we are working, यानी यहाँ पे ये कहा जा रहा है कि जिन लोगों का नेम वगैरह है यानी जो माइनर वगैरह है वो यहाँ पे अभी केवाईसी नहीं कर सकते हैं, उन्हीं के रिगार्डिंग यहाँ पे दिया गया है।
तो नीचे आप देख सकते हैं, तो इसमें बताया गया when to pioneer confirm for same wallet, step three mainnet for checklist. ये वॉलेट को लेकर के बताया गया है और हमने इसके रिगार्डिंग पहले ही आपको बताया है कि आप सेवन स्टेप जो है यहाँ पे वो कंप्लीट कर लीजिए तो आपका कॉइन यहाँ पे जल्दी से जल्दी आपके वॉलेट में आ जाएगा। और जिन लोगों का केवाईसी हो गया है लेकिन फिर भी उनका प्रोफाइल verification नहीं दिखा रहा है, तो हम आपको बताना चाहेंगे एप्लीकेशन में जैसे ही नेक्स्ट अपडेट आता है, यानी एप्लीकेशन अभी तक अपडेट नहीं हुआ है काफी टाइम से, तो जैसे ही नेक्स्ट अपडेट आएगा तो ये जो यहाँ पे प्रॉब्लम है सॉल्व होने के ज्यादा चांसेस बन जाते हैं। ये जो अभी तक का यहाँ पे अपडेट चल रहा है कि 400 मिलियन कॉइन यहाँ पे अनलॉक किया गया है और धीरे-धीरे जो केवाईसी का यहाँ पे प्रोसेस है वो भी अब ज्यादा यहाँ पे कर दिया गया है, यानी कोई भी लिमिट नहीं रखी गई है कि इतनी स्लॉट यहाँ पे सेंड किए जा रहे हैं। और साथ ही साथ हम आप सभी से कहना चाहेंगे, अगर आपका कोई क्वेश्चन है, कोई प्रॉब्लम है तो वो आप हमें comment बॉक्स के थ्रू बताइए। चैनल पे अगर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, जिससे आप सभी को न्यू और लेटेस्ट वीडियो मिलती रहे। अगर कोई गलती हो जाती है तो छोटा भाई समझ के माफ कीजिए। Thank you for watching.